अरे ये क्या, चाय में केला क्यों डाल रही हो? चाय तो पूरी खराब हो जाएगी और केला अलग से खराब होगा।
अरे नहीं होगा, आप मेरे पे भरोसा तो रखो।
अरे ये क्या, अब चाय में सेब भी डालने लग गई हो, पूरी की पूरी चाय खराब हो जाएगी, यहाँ तक कि फ्रूट्स भी खराब हो जाएंगे। करने क्या वाली हो तुम आज?
अरे मैं चाय बना रही हूँ, बहुत ही टेस्टी वाली चाय।
अरे लेकिन फ्रूट्स के साथ चाय कौन बनाता है, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है यार दोस्त।
अरे अभी सब समझ में आ जाएगा, लेकिन इससे पहले आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं फटाफट से हमें कमेंट करके बता दीजिए ताकि हम आपका thanks कर सकें।
तो दोस्तों पिछला thanks जाता है पूनम जी को जलंधर से और नरेश जी को उदयपुर से। सबसे पहले मेरी वाइफ ने इसमें दूध ले लिया है और दूध का नया पैकेट लेके इसे काट लिया है, लेकिन उसके बाद क्या करने वाले हैं थोड़ा सा बताओगी आप हमें?
सबसे पहले हमने एक पतीला ले लिया है और इसमें एक गिलास के करीब दूध डाल लेंगे,
मैं दूध तो डाल रहा हूँ, लेकिन सबसे पहले चाय में दूध डालते हैं, मैंने नहीं सुना था। आज ये दूध पहले क्यों डाल रहे हैं?
क्योंकि आज हम बिल्कुल नए तरीके से चाय बनाने वाले हैं जो बहुत ही यूनिक और बहुत ही टेस्टी होने वाली है। इसके बाद हमने एक गिलास पानी डाला है और एक चम्मच के करीब हमने चाय पत्ती डाली है।
और क्या-क्या डालने वाले हैं इसमें, और ये सबसे अलग कैसे होगी, बेहतर कैसे होगी? क्योंकि ना रोज़ाना हम चाय पीते हैं और एक ही रूटीन में एक जैसी चाय पीते हैं। आज तुमने कुछ ट्विस्ट देने की कोशिश करी है, अब इसमें लौंग डाल रहे हैं।
हाँ जी, लौंग डाल रहे हैं चाय।
मेरे को सीरियसली अभी भी यही लग रहा है कि तुम इस चाय का ना पता नहीं क्या कर दोगी। मेरे को तुम पे भरोसा ही नहीं हो रहा है कि अच्छी बनेगी कि नहीं।
अरे चाय तो बहुत बार पीते हो, लेकिन आज इस तरीके की चाय शायद ही आपने कभी पी होगी और ये इतनी टेस्टी बनेगी कि आप बार-बार इसी चाय के लिए फरमाइश करोगे कि यही चाय बने।
अच्छा, अब तुमने इसमें इलायची डाल दी है, सौंफ डाल दिया है, लौंग डाल दी है और घर में तुलसी नहीं है इसलिए तुलसी ड्रॉप्स डाल रहे हैं।
हम्म।
किसी के पास तुलसी हो तो वो तुलसी भी डाल सकता है डायरेक्टली।
बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, अब ये जो तुमने केला और सेब का इस्तेमाल करा इस चाय में, जो शुरुआत में हमने कुछ क्लिप्स दिखाई थी, वो एक जो बहुत ज़रूरी चीज़ है, हम उसको कहाँ कब कैसे डालने वाले हैं थोड़ा सा वो डिटेल में बताओ।
हाँ।
और अभी हम क्या कर रहे हैं?
वो अभी तो सबसे पहले हम चाय को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें अच्छे से उबाल आए और ये और ज़्यादा फ्लेवरिश बने, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने।
बेसिकली जो जो चीज़ हमने डाली है सारी उन सबका फ्लेवर आ जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
और अदरक तुमने अभी तक इसलिए नहीं डाला ताकि चाय फटे नहीं, बाद में डालेंगे, है ना?
हाँ जी।
अब तुमने अदरक कूटी हुई इसमें डाल दी।
बिल्कुल।
अब ये चाय तो तैयार हो गई, इसमें केला और सेब कब डलने वाला है,
अभी बताती हूँ, बस जल्दी ही हम इसमें केला और एप्पल डालेंगे और साथ ही ये भी बताऊंगी कि केला और एप्पल हम इसमें क्यों डाल रहे हैं और कब डाल रहे हैं, सब बताऊंगी।
कब डाल रहे हैं?
लेकिन इससे पहले मैं ना चाय को अच्छे से उबाल लेती हूँ।
ठीक है, चाय को उबाल लेते हैं, लेकिन चाय का कलर अभी ना थोड़ा सा फीका है, ये उबलते उबलते डार्क हो जाएगी क्या?
हाँ बिल्कुल, अभी दूध और चाय पत्ती डाली है तो चाय का जो रस है वो अभी आना।
वो सारा फ्लेवर जो इलायची सबका रस आ जाएगा।
आ, हाँ बिल्कुल।
तो जब हम चाय को उबाल ही लेंगे, तो फिर सेब और केले का क्या काम, कब डलेगा? सारा रस यही छोड़ देंगे, सौंफ इलायची, तो केले का कब क्या इस्तेमाल होने वाला है कुछ नहीं समझ में आ रहा।
अरे आप मेरे पे थोड़ा तो भरोसा रखो, मैं आपको कोई गलत चीज़ थोड़ा ना खिलाऊंगी। बोला है ना, बहुत ही अच्छी चाय बनाकर पिलाऊंगी आज मैं आपको।
अरे लेकिन ये सारी बात तो ठीक है, अब हमने चाय उबाल दी है, तैयार कर दी है, केला सेब की तुमने इतनी बड़ी बात बोली थी, वो केला सेब मुझे अब बताओ विस्तार में क्या क्या होने वाला है।
अब हमारी जो चाय है वो अच्छे से बॉईल हो चुकी है, तो अब हमें ज़रूरत पड़ेगी सबसे पहले केसर की।
केसर चाय तो कश्मीरी चाय में बनता है, कावा में बहुत टेस्टी लगता है, केसर भी डलेगा इस चाय में।
हाँ।
अब तो कुछ अच्छा बनने वाला है, मेरे को पक्का श्योरिटी। आप केले सेब का बताओ,
आ, सबसे पहले हमने केले को छील लिया है और एप्पल को भी हमने छील लिया है। अभी इसके पीसेस हम निकाल लेते हैं।
क्योंकि इसे हमें कद्दूकश करना है। तुमने पहले बताया था कि चाय में कद्दूकश करके एप्पल डलेगा, लेकिन इससे होगा क्या, ये कब डलने वाला है?
बिल्कुल बिल्कुल। जब एक बार अच्छे से बॉयल आ जाए तो इसमें हम केला डालेंगे।
पर बॉयल तो आ गया, आप केला क्यों डाल रहे हैं? सारी तो चाय बन के तैयार हो गई है।
केला हाँ हाँ, चाय पूरी बनकर तैयार हो गई है। बस केला हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि इसमें थोड़ा सा फ्लेवर आ सके।
केले का।
हाँ, और अब हम इसको अच्छे से घुमा लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अच्छा, मैं तुम्हें इतने दिन से कह रहा हूँ कि मैं रोज़ रोज़ सेम सेम चाय पी के बोर हो चुका हूँ, कुछ नयापन लाओ, तुम्हारी चाय एक जैसी होती है रोज़। तो तुमने ये नया तरीका खोजा जिससे चाय मुझे और भी ज़्यादा टेस्टी लगे।
हम्म।
तो केले के साथ अब सेब कब डालेंगे अब हम?
बस अभी डालेंगे, एक अच्छा सा बॉयल आ गया तो अब हम इसमें आधा जो आ, कट करा था एप्पल, बस वही हम इसमें डालेंगे कद्दूकस करके।
तो अब इसमें कद्दूकश करके एप्पल डाल रहे हैं।
हम्म।
भाई वाह, मुझे तो लगता है बहुत ही यम्मी बन के तैयार होगा। मुझे इसको चेक करना पड़ेगा, मुझे तभी भरोसा होगा कि ये बहुत अच्छी चाय बन के तैयार हुई है। मेरी छोटी बेटी भी एप्पल देख के एप्पल मांग रही है, तो बाकी बचा हुआ एप्पल उसे दे देते हैं और इसको हम चाय में तैयार कर लेते हैं। और मुझे लगता है बहुत ही यम्मी रेसिपी बन के तैयार होगी। और ये इतनी खास रेसिपी मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी टेस्ट करी है, मुझे लगता है इसको आज टेस्ट करना बनता है। और ये केले वाली चाय जो है ना, मैंने सुनी बहुत है, जिसमें हमने कुछ आपके सामने केसर भी डाला है और अन्य अदरक, तुलसी, लौंग, सौंफ, इलायची सारी चीज़ें डाली हैं। तो ये चाय बहुत ज़बरदस्त बनती है दोस्तों। ये चाय ट्राई करने के बाद हमने इसको आप तक पहुंचाने की कोशिश करी कि ये चाय जब हमें इतनी टेस्टी लग सकती है तो आपको कितनी टेस्टी लगेगी। आप एक बार इसको ट्राई करेंगे ना, आपको आपकी चाय में नयापन तो मिलेगा। किसी मेहमान को, किसी घर वाले को बिना बताए पिलाएंगे ना, तो वो इस बात को ज़रूर पूछेगा कि ये चाय आप लोगों ने बनाई कैसे, तैयार कैसे करी, क्योंकि ऐसा कभी चाय में फ्लेवर लोगों ने नहीं चखा होगा। केला सेब का जो ट्विस्ट आया है ना इस चाय में, करारापन आया है, वो इसको बहुत ही बेहतर बना देता है। अब केला जो हम कद्दूकश कर रहे थे और जो सेब कद्दूकश करा है वो इसके साथ इसके अंदर डाल दिया है। और इसको ज़्यादा देर नहीं पकाना, लगभग एक दो मिनट ही पकाना है। उसके बाद इसको पूरे को घुमाते रहना है, ऐसे चलाते रहना है ताकि इस पूरे का फ्लेवर इस चाय में आ सके।
जैसे जैसे आप देखेंगे उबलती जाएगी, हमने ज़्यादा देर केला नहीं उबालना होता, सेब नहीं उबालना होता, सिर्फ दो ही मिनट, एक ही मिनट उबालना है। तो इसको आप उबाल सकते हैं, ज़्यादा तेज़ आंच भी ना हो। और उसके बाद इसमें चीनी डाल दीजिए जो मिसिंग थी, और उसके बाद चीनी हमेशा एंड में डालिया कीजिए चाय में, उससे चाय बहुत टेस्टी बनती है, क्योंकि चीनी का, चाशनी का फ्लेवर हमें एंड में ही मिलना चाहिए। अब इसको केले के अंदर और ऐसे पकाना होगा हमें सेब के साथ लगभग दो मिनट, जैसे मैंने आपको बताया था। और उसके बाद हम इस गैस को एक बड़ा बॉयल दिलाने के बाद बंद कर देंगे। मैं बताता हूँ दोस्तों, जब मैंने इसको टेस्ट कराना तो मैं मेरी वाइफ से पूछता रहा कि तुमने तैयार कैसे करी, मुझे सचमुच में ये पूरी डिटेल में बताओ। फिर उसने जब मुझे बताया कि फाइनली इसमें डला था सेब और केला, जिसकी वजह से इतना अच्छा फ्लेवर आया है, तो मुझे यकीन हुआ कि बहुत ही यम्मी है और सभी को बताना चाहिए। बस सेब और केला दो मिनट जैसे मैंने कहा था उबालने के बाद सेब और केला निकाल देते हैं। उसके बाद हल्की सी चाय को और उबालते हैं ताकि ये जो सेब और केले के छोटे छोटे कोई कण हैं या जो भी फील आया इसके अंदर वो पूरा का पूरा अच्छे से आ सके, उबल सके। उसके बाद अब गैस को कर देते हैं बंद और इसको हल्का सा हल्का सा जैसे ही ठंडा हो जाए तो उसके बाद एक बर्तन में निकालेंगे। ठंडा मतलब चाय हमेशा गर्म ही लगती है, लेकिन इतना गर्म नहीं कि हाथ पे लग जाए तो दिक्कत हो, इसलिए हल्का सा जैसे ही एक आधे मिनट के बाद एक बर्तन में निकाल के उसके बाद हम चाय पी लेंगे। ये चाय अच्छी करारी गर्म है और मज़ेदार बन के तैयार हो गई है। सबसे पहले एक बर्तन में निकाल लिया है छानने के लिए। और दोस्तों कैसी लगी आपको केले की और ये आ, सेब की चाय, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि ये सचमुच में मेरे पे भरोसा कीजिए बहुत टेस्टी बनी है। मैं घर में पकोड़े बने हैं उसके साथ इसको खाऊंगा, टेस्ट करूंगा और बहुत ही टेस्टी है। मतलब आप मेरे पे भरोसा करने से ज़्यादा आप इस पे ना जाके बना के टेस्ट कर सकते हैं। बस शर्त यह है कि आपका एप्पल जो है रसीला होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए। बहुत यम्मी बन के तैयार हुई है। मैं इसका मज़ा ले रहा हूँ, मैं इसको पीता हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और दुनिया के कौन से कोने से वीडियो देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइए ताकि हम आपको thanks कर सकें। फिलहाल के लिए फ्रेंड्स मैं चलता हूँ, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद हमें कीमती समय देने के लिए फ्रेंड्स।